आप देख रहे हैं ऐसे न्यूज चैनल और इस वक्त हम सपलोक आश्रम भिवाने में मौझूद हैं यहां पर तीन लिवसी है समागम का आयोजिन किया जा रहा है किया किया यहां पर है यहां पर लाक हों की संग्झाय में नाहरना और इना में को पट्रेट से वाई का में पंधारा है पंधारा कर लिया पंधारा क्या मतलब कैसा लगया कैसा लगया वेपस्ताइब लगता मनें देखिया एक लोग कैसे हैं यहां के लोग जो पहले शुने था कुछ आश्रम के बारे में कुछ तो शुना होगा लोग बहुत कुछ चुन रहे हैं बहुत कुछ शुन रहे हैं कुछ बता है कि ऐसी कोई चीज नहीं थी मैं चोटा सा उधारन देरता हूं उस टाइम क्या बोला जा रहा था किस ताइम दर्चोद आगे टाइम यह उससे पहले भी इस अतलोग आश्रम में तो बात्रूमों के आके कैमरे लगे हुए थी क्या पता जूट बोल रहे हैं अभी तो आप देख किया है सब्सक्राइब कोई चीज आपको देखने को नहीं मिली ना और बताओ यह गरंत रखे हुए हैं सारे तो पड़े नहीं है अभी पड़े नहीं है पुछ पता है इनके बारे में तोड़ी बहुत जानकारी अश्रम का बार मताओ वाई कैसे लगया अश्रम में सारे वाइव अपनी सदा बाव से बढ़िया लगया अभी पुण्डरा कैसे लगया ठीक जा वैशारी से अवा कर रहे हैं तो किसे त्रियांगा पैसा लिया ना जमा कर वादिये आम बाई कैसे लगया अश्रम और कोई सुजाओ देना चाओ अपने कलास के दोस्ते ने बताना चाओ कि और आना ची एकनी आना ची है अना ची बंड़ा था हमारे आई टी आई के गुरू आए थी दर तो बोला था उन्होंने के उधर जाकर शेवा स्वा पाकी को भी बताना की वहां कालवास में बंड़ा रहा है जंतकवार रामपाल सुजाओ इसलिए आए आप बहुत बहुत दिनवाद राहूल भाई इसी कड़ी में हमारे साथ मोजूद हैं जिलाहिसार के वार्ट नंबर 16 के पार्शत श्री मनोज जी इनसे जानते हैं कि यह हमां करके इने कैसे लगा इनके क्या वेचाहर हैं सतलोका अश्रम की बारे में सर नमस्तार क्काना मनोज वैसे मैंने बतादिया एक पर अपना नाम आप पता दिजίए और कहां से हैं आप क्या काम करते हैं मेरा मनोज टांक्माही है मैं दिलापार शाथ हूं वारट नंबर शोड़ा इसार से मैं राजनिती में सब्सक्राइब पहले आचुके हैं या पहली बार हैं ऐसा है जी हमारे अंकल जी तेंदर जी भाई है विनोथ अपने परदीप जी काडू भाई है इनके मात्यम से मैं आया था ये इनुटेशन देखे आये थी मैं जे पहली है तो कोई भी संगठन हो जैंब एक दार्मिक संगठन हो राजनित्ति को अच्छा होता है वह एक कह सकते हैं कि वह संगठन की मजबुत्ती होती है और एक काम्या पोने का सुत्तर है अनुशासन को होता है जैसे पार्किंग काड़ी लगाई उसके बाद में हमने यहां आके कितापें देखी है और परदसनी देखी और खास करके जो बातने आज मेरे को पहली बार पता लगा कि जो अपने हमारे चारों वेट है रिक वेट शामेट उसमें से जो ग्यान है जो हमारा स्वतियों से चला रहे है कोई ग्यान आज संत्रामपाल जी के दवारा लोगों के अच्छी बात है अभी तक आपने अच्छा लिए लोगों का विवार कैसा है जो लोग यहां पर सेवादार है उनका विवार कैसा रहा ऐसा जी विवार तो बहुती अच्छा है और एक जैसे हम खाना लेते हैं जल की पिछे भी राम लगा के बोला जाता है पर सादा की जब तक आप सतलोग आश्रम में पहली बार नहीं आये थे आपने सुना भी नहीं था कभी देखा नहीं था तो तो बात के क्या विचार थे संत्रामपाल जी के पती या जो बाते जो पहले गटनाई हुई तब बताई गई मीडिया में दिखाई गई उसके बाद आपके क्य आपके बारे में कुछ से आप से मिला ही नहीं आपके बारे में सुना ही सुना है और वह भी नेगेटिव सुना है तो सिती सी बात है कि हमारे दिमाग में आपके प्रती पोजिटिव तो कुछ होगा नहीं आपके बारे में मैं तब जान पाऊंगा जब मैं आपसे मिलूंग यह आपके आस पास के जो लोग है उनसे मिलूँगा अब बार तो क्या चीज़ें चल रही है पार को हमने पोजिटिव नहीं सुना था पर यहां आए तो यहां का मावल देखा जो आज से एक साल पहले आया था मैं तो जो मावल देखा बहुती अच्छा स्यांदार जो एक होन अब लाइन पोजिट रखे था आमने इमानदारी की बात यह है कि अमने दख़बार में पटे थे और वह बात है जब किसी के बारे में कुछ सत्य पर चलते है जो सत्य के मारे प्रेशानिया तो आती है एक सवाल मेरा यह है सर कि आप पोलिटिकल बेक्डराउंड से आते हैं तो आपको क्या परेशान मिलते हैं जो आप यहाँ घीचे चले आते हैं बार-बार ऐसा है जी दपको खोई भी हो वहाँ एक स्कराजनित्वी बात करूंगा तो कोई भी फार्टी हो वहाँ एक ता होनी जरूरी है अनुशाशन ओना जरूरी है और एक इमांदारी होनी पर देखा जाता है उनको इस तरह के आयोजन में बुला जाता है उन्से चंदा भी मांगा जाता है मैं आप से इस तरह के कोई डिमांड रखी गई यहां के सर्दालों के दोवारं ऐसा जी मैं तो यहां चौत्ती बरा आया हूं और सब्सक्ट वेसे चारो बर बढ़ता है पोजन करके बढ़ाए ठाक हैं और यहां से गया हो नहीं थी देन ही बाया क्यूंकि यहां कि वह बता र तो यहां पर आपने एक रुप्या भी दिया नहीं और नाम से लिया रहे हैं एक बात हो रहा है कि जो राजनीती से जड़े लोग होते हैं वो समाजिक जो अच्छे काम होते हैं समाज की तरफ वो करते रहते हैं समाज की कारिय करने उनकी आदत हो चुकी है जैसे वहां रगदान शीवर लगाते रहते हैं संत्रामपाल जी महराज भी यह सब कारिय करते हैं आपने संत्रामपाल जी महराज के इन कारियों को अभी तक देखा है कर देखिक कर देखिने में कि आ अपने साठी करने के लाः उसको सोचना पड़ाता है Hé दरूदर से कई वार तो ब्याज पी पैसे या पाईचारे से पैसे गठे करने पड़ते हैं अभी मैं अपनी बेटी का अच्छे से रिस्तगरूं यह जो एक परंपरा है बिना खर्चे के और बिना देज के बहुत ही अच्छी लगी और जो उन्होंने बताया रख्दान के बा लोड हैं जी आपकी फैमिली के लोग है है या जो आपके प्रिटिकल सरकल में लोग है उनको क्या संदेष देना चाहेंगे शत्वरों की बारेों मैं उनको संदेश देना चाहूँगा कि जैसा मने सुना है उसके विप्रित है आप सब को एक बार अवस्य यहां आना चाहिए उसके बाद में आपको जज्जमेंट करें ना कि किसी की सुनी सुनाई बात पर अगर आपको कुछी चीदें पर भावित करें तो आपको अवस्य से जुड़ना चाहिए बहुत बहुत दिन्यवाद सर मनोची हमसे बात करने के लिए फिर्शको सतलोक आश्रम विवानी में लगातार सरदालों का आना जाना लगा हुआ है लाकों की संच्या में इस वक्त सरदालों आश्रम के अंदर मौजूद हैं बाचित का सिलसला जारी सर अभी जब हम आश्रम के अंदर आ रहेते तो बहार एक फ्लेक्स पर लिखा हुआ है संत्रामपाल जिमाराज के उदिश है तो उसमें पॉइंट आता है कि प्रश्चाचार मुक्त भारत बनाना यह बात तो सर हर कोई बोलता है कोई राजनेता नेता जब कुछ नाव लड और करने में बहुत अंतर हो संत्रामपाल के सिषे ना रिषवत लेते हैं ना देते हैं कहने का मतलब हम अगया अगर कहते हैं के बाफ दूरूर के लिते हैं तो बर्श्चाचार मुक्त नहीं हो सकता पहले अपना मुपना पहले हम we ship rains prasaur नहींए रिजे लूट मलेंगे इम तो यह बात की गारंटी है कि संत्रामपाल जी महाराज का कोई भी अन्याई प्रिश्वत नहीं लेता और नहीं देता है संत्रामपाल जी महाराज के कुछ मुख्य पोइंट्स बताएं दर्शकों के लिए संत्रामपाल के शिशे या माली की एक एक मरियादा है उस मरियादा के तहत हक्ति करनी होती है सबसे पहले है धुमरपान नशा किसी तरे का नहीं करेगा दूसरी बात रही ब्यासादी में खरस करना है देरना देरना यह भी बुन करना होगा मंदिर मश्चिद में जान की कोई बात आ जाती है मंदिर मश्चिद में भगवान नहीं होते है आस्था के तैज आते हैं वहां दाने के जूड़ नहीं है वक्ति करो प्रमात्मा को नाम लेने के बाद अपने आप शिद्ध ठीक हो जाएगा उसके बाद जैसे पुरा एक संत्रामपाल जी वहाराज ने अभी तक क्या कदम उठाए है तो आपके सिशे ले दे रहे हैं तो नेक्स्तरम में लेना होगा देना होगा जिसको दिया है उनको लेना होगा तो इस पर्मपरा को उपन करने के लिए द्यात्म ग्यान के आप से यह को इन अधिर रहे हैं और यहां पर तीनो दिन यहां पर जोती जबती रहेगी है और इसमें प्रोपर जीव जबतार रहेगा तीन दिन अखंड जोती है यह जह के जिदर कासी घीला उपर तक भड़ा हुआ है और यह लगातार तीन तक भड़ा ही रहेगा क्योंकि जो भी घीकम होगा तो सेवादार अपनी सेवा को देखते इसमें घील लगातार जालेगे लिए तीन दिन तक हुआ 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 है हुआ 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 है